हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज का आपका टॉपिक है शरद ऋतु, जाड़े की ऋतु। हिंदी सौ अंक का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है निबंध, जो कि आपके एग्जाम में पाँच अंक के पूछे जाते हैं, आपको बिल्कुल मालूम है। तो आज हम लोग शरद ऋतु, जाड़े की ऋतु के बारे में समझेंगे। यह ऋतु के बारे में अच्छी तरह से जानकारी होनी चाहिए कि इस ऋतु में कौन सी फसलें बोई जाती है, कौन सी फसलें काटी जाती है, यह ऋतु अमीरों के लिए कैसी होती है और गरीबों के लिए कैसी होती है। तो आज इस महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात हम लोग करेंगे। दूसरी बात, निबंध लिखते समय किन किन सावधानियों को बरतना है वो भी ध्यान देना है। आपको अशुद्धियों से बचना होगा, आपको ये ध्यान रखना है कि कब पैराग्राफ चेंज करना है। तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हैं तो आपका जो मार्क्स आएगा ना वो बढ़िया आएगा। और दूसरी बात कि यदि आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं शरद ऋतु, जाड़े की ऋतु के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। हमारे देश में चार महत्वपूर्ण ऋतुएं हैं। हमारे देश में कितनी ऋतुएं? चार महत्वपूर्ण ऋतुएं हैं। शरद ऋतु उनमें एक है। यह एक बहुत आनंददायक ऋतु है। जैसा कि आपको मालूम है, शरद ऋतु बिल्कुल सुहावना मौसम होता है शुरुआत के दिनों में, बाद में तो बेहद ठंड पड़ने लगती है। तो यह एक बहुत आनंददायक ऋतु है। यह ऋतु वर्षा ऋतु के बाद आती है। यह ऋतु कब आती है? वर्षा ऋतु के बाद आती है। हम लोगों के देश में शरद ऋतु नवंबर से शुरू होता है और फरवरी में समाप्त होता है। हम लोगों के देश में शरद ऋतु नवंबर से शुरू होता है और फरवरी में समाप्त होता है। यह उतना सुंदर ऋतु नहीं है जितना कि बसंत, लेकिन इसका अपना सौंदर्य है। तो ये आपका हो गया पहला पैराग्राफ। देखिए कैसे लिखना है, किस शब्दों का चयन करना है, कहाँ पैराग्राफ चेंज करना है, बढ़िया से आप समझ लीजिएगा तो आपको अच्छा मार्क्स मिलेगा। तो पहला पैराग्राफ हम लोग समझ गए कि हमारे देश में चार महत्वपूर्ण ऋतुएं हैं, शरद ऋतु उनमें एक है। यह एक बहुत आनंददायक ऋतु है। यह ऋतु वर्षा ऋतु के बाद आती है। हम लोगों के देश में शरद ऋतु नवंबर से शुरू होता है और फरवरी में समाप्त होता है। यह उतना सुंदर ऋतु नहीं है जितना कि बसंत, लेकिन इसका अपना सौंदर्य है। हर ऋतु का अपना अपना सौंदर्य होता है। नेक्स्ट पैराग्राफ चेंज करने के बाद क्या लिखना है समझते हैं। हम लोगों के देश में शरद ऋतु लगभग तीन महीने रहता है। इस ऋतु में समूचा वातावरण ठंडा रहता है। रातें बड़ी और दिन छोटे होते हैं, बिल्कुल मालूम है आपको। देखते हैं रातें बड़ी होती है और दिन जो होते हैं वो छोटे होते हैं। दिन में ठंडी हवा बहती है और रात बहुत ठंडी रहती है। कोई भी व्यक्ति रात में बिना गर्म कपड़ा के बाहर नहीं निकल सकता है।
आकाश सामान्यतः साफ रहता है, लेकिन कभी-कभी वर्षा भी हो सकती है। तो ये आपका हो गया दूसरा पैराग्राफ में क्या हम लोग देखें, हम लोगों के देश में शरद लगभग कितने महीने, तीन महीने रहता है। इस ऋतु में समूचा वातावरण ठंडा रहता है। रातें बड़ी और दिन छोटे होते हैं। दिन में ठंडी हवा बहती है और रात बहुत ठंडी रहती है। कोई भी व्यक्ति रात में बिना गर्म कपड़ा के बाहर नहीं निकल सकता है। आकाश सामान्यतः कैसा रहता है? साफ रहता है, लेकिन कभी-कभी वर्षा भी हो सकती है। तो ये आपका हो गया दूसरा पैराग्राफ। नेक्स्ट पैराग्राफ आपका है कि शरद ऋतु किसानों के लिए, शरद ऋतु किसानों के लिए बहुत उपयोगी है। इस ऋतु में किसान अपने धान की फसलों को काटते हैं। इस ऋतु में किसान क्या करते हैं? अपने धान की फसलों को काटते हैं। वे अनाजों को एकत्रित करते हैं। इस ऋतु के प्रारंभ में गेहूं की बुआई शुरू होती है। अभी आप लोगों को जैसे कि नवंबर का महीना है तो आप लोग ज़रूर देखते होंगे खेतों में कि गेहूं की बुआई जो है वो शुरू हो गई है, धान की फसलें काटी जा रही है तथा इस ऋतु के अंत में फसलें पक जाती है जो धान की फसलें हैं। इसके अतिरिक्त कुछ अन्य फसलें भी उपजाए जाते हैं। तो तीसरा पैराग्राफ क्या कह रहा है समझिएगा। शरद ऋतु किसानों के लिए बहुत उपयोगी है। इस ऋतु में किसान अपने धान की फसलों को काटते हैं, वे अनाजों को एकत्रित करते हैं। इस ऋतु के प्रारंभ में गेहूं की बुआई शुरू होती है तथा इस ऋतु के अंत में फसलें पक जाती है। इसके अतिरिक्त कुछ अन्य फसलें भी उपजाई जाते हैं। तो ये आपका हो गया तीसरा पैराग्राफ। अब इस ऋतु के फायदे की बात करते हैं। इस ऋतु के अनेक लाभ हैं। यह हमें फल और सब्जियां देती हैं। क्योंकि इस मौसम में फल और सब्जियां ज़्यादा होती है, बाजार में अक्सर फल और सब्जियों की भरमार होती है, प्रचुर मात्रा में सब्जियां मिलती है। इस ऋतु के अनेक लाभ है। यह हमें फल और सब्जियां देती है। यह स्वास्थ्य के लिए अच्छा है। हम लोग सुबह में टहलना पसंद करते हैं। धूप आनंददायक होता है। हम लोग घंटों धूप में बैठना पसंद करते हैं। लेकिन यह ऋतु गरीबों के लिए बहुत कष्टदायक है क्योंकि उनको गर्म कपड़े नहीं होते हैं। तो ये पैराग्राफ आपका क्या कह रहा है?
इस ऋतु के अनेक लाभ हैं। लाभ इसलिए है कि यह हमें फल और सब्जियां देती है। यह स्वास्थ्य के लिए अच्छा है। हम लोग सुबह में टहलना पसंद करते हैं। धूप आनंददायक होता है। हम लोग घंटों धूप में बैठना पसंद करते हैं, लेकिन यह ऋतु गरीबों के लिए बहुत कष्टदायक है क्योंकि उनको गर्म कपड़े नहीं होते हैं। लास्ट पैराग्राफ में क्या लिखना है? इस प्रकार शरद ऋतु हमारे देश की एक बहुत उपयोगी तथा महत्वपूर्ण ऋतु है। यह अमीरों के लिए बहुत लाभदायक है, गरीबों के लिए तो यह एक श्राप है। तो लास्ट पैराग्राफ आपका क्या हुआ कि इस प्रकार शरद ऋतु हमारे देश की एक बहुत उपयोगी तथा महत्वपूर्ण ऋतु है। यह अमीरों के लिए बहुत लाभदायक है, गरीबों के लिए तो यह एक श्राप है। तो हम लोग क्या पढ़े इस ऋतु शरद ऋतु के बारे में, समझे कि हमारे देश में कितनी ऋतुएं हैं, नुकसान लाभ के बारे में क्या-क्या लाभ है वो हम लोग जाने, कैसे लिखना है वो हम लोग समझ गए। निबंध लिखते समय आप कुछ सावधानियां जरूर बरतिएगा। एक तो गलती ना हो इसका विशेष ध्यान रखिएगा कि कम से कम गलतियां हो, ओवर राइटिंग आप लोग ज़्यादा बिल्कुल नहीं करें। पैराग्राफ चेंज करने के लिए आप बिल्कुल तैयार रहे, जहां ज़रूरत हो वहां आप बिल्कुल चेंज कीजिएगा। और अच्छी तरह से लिखने का और राइटिंग पर भी विशेष ध्यान दीजिएगा क्योंकि अच्छी राइटिंग आपको अच्छे मार्क्स ज़रूर दिला देंगे। तो आप इस जो आपका निबंध है इसकी प्रैक्टिस आप लोग ज़रूर कीजिएगा क्योंकि यह एक महत्वपूर्ण निबंध आपका है शरद ऋतु। एक तो एग्ज़ाम में आया हुआ है, इस बार के एग्ज़ाम में आने की बहुत ज़्यादा ही संभावना है। तो शरद ऋतु को आप एक कॉपी में अच्छी तरह से नोट कर लीजिएगा और जब भी समय मिले तो अपने दोस्तों को शरद ऋतु पर जो यह निबंध है उसको ज़रूर शेयर कीजिएगा और एक लाइक भी अगर पसंद हो तो ज़रूर कर दीजिएगा। ओके, धन्यवाद।